हम ही तक रह गया किस्सा हमारा, किसी ने खोला नहीं किस्सा हमारा। आवाम को जोहार सलाम नमस्कार। Live Indian guard से मैं मल्लिका और आज live Indian guard की टीम मौजूद है सर्किट हाउस में। विधानसभा चुनाव की तैयारी लगभग सभी राजनीतिक दल कर रहे हैं और आज सर्किट हाउस में Youth Congress के द्वारा एक मीटिंग की गई, जिसमें हर घर खटाखट योजना, जिसके अंदर 10 योजनाएं लगभग शामिल है। वैसे कुछ योजना धरातल पर चल रहे हैं, लेकिन बाकी योजनाओं का क्या होने वाला है और हर घर ये पहुंचेगा कैसे, इस पर बात करेंगे हम। साथ ही ये ज़रूर बताइएगा कि हमारे सारे अपडेट फटाफट आप तक पहुंच रहे हैं या नहीं। बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम है विक्की कुमार, मैं झारखंड प्रदेश Youth Congress का प्रदेश सचिव हूँ और dhanbad जिले का सह प्रभारी।
पहले ये बताइएगा, हर घर खटाखट नाम बहुत प्यारा लग रहा है, रोचक भी है, लोगों तक ये इतने ही प्यार भरे अंदाज से पहुंच पाएगा?
बिल्कुल, कांग्रेस का शुरू से मुख्य उद्देश्य रहा है कि सरकार की जो भी नीतियां हैं, जो भी पॉलिसी है, हम जनता तक, आम जनमानस तक, गांव, गरीब, मजदूर, किसानों तक कैसे पहुंचाएं, ये कांग्रेस की हमेशा से ये उद्देश्य रहा है।
जी। जी। अभी विधानसभा को लेकर सारी पार्टियां एक्टिव हो गई है और ख़ास करके जितने युवा कार्यकर्ता हैं वो अपनी ओर से अच्छी कोशिश कर रहे हैं। आप लोगों के सामने क्या बाधा रहेंगी?
देखिए, बाधाएं ऐसे कुछ नहीं है। कांग्रेस शुरू से कार्यों पे निर्भरता है कि वो मैं जो कार्य कर रहा हूँ लोगों के लिए कर रहा हूँ।
जी। जी।
कांग्रेस उस चीज़ को लेकर आगे बढ़ती है। हमारे लिए कोई बाधाएं नहीं है। हम जितना जनता तक पहुँच सके, लोगों को समझा सके, जो योजनाएं अभी भी कुछ लोग जैसे जिनको योजनाएं नहीं मिली, उसको बचे हुए समय में जितना लोगों तक हम पहुँचा सके, ये हमारा मेन चैलेंज है।
जेबीकेएसएस जो नई पार्टी है, क्या आप लोग उनको चैलेंज की तरह ले रहे हैं या लग रहा है कि बस ये ऐसे ही है?
देखिए, लोकतंत्र में हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का, हर दल को चुनाव लड़ने का अधिकार है।
जी।
ये अधिकार भारत के संविधान देती है। तो भारत झारखंड की राजनीति में जे बी के एस आए हैं, उनका हार्दिक स्वागत है और आने वाले दिनों में वो झारखंड की प्रमुखता को लेकर चले। झारखंड में जितने जो लोग रह रहे हैं, जो व्यवसाय कर रहे हैं, जो नौकरी पेशा से है, जो झारखंड में जिनका जन्म हुआ है, सबको एक पैमाने पे लेके चले, मेरा एक यही
सर, चुनाव नज़दीक आते ही लगभग सभी के पास योजनाओं का एक लिस्ट होता है, लेकिन लोग लोगों तक वो नहीं पहुंच पाता है। और ख़ास करके झारखंड की स्थिति को आप देखते हैं, कई ऐसा पिछड़ा इलाका है जहां कुछ भी सही मात्रा में नहीं पहुंच रहा है। तो Youth Congress जो है अभी कार्य करेगी, उनके लिए खास करके उन महिलाओं बच्चियों तक योजनाओं को किस तरीके से आप लोग लेकर जाएंगे, लोग कैसे जुड़ेंगे इसके साथ?
देखिए, एक एक आप, आपका एक पॉजिटिव सवाल है।
जी।
अभी हम ये कार्यक्रम लॉन्च किए हैं, हर घर खटाखट।
जी।
Youth Congress एक ब्रिज की तरह काम कर रही है जनता और प्रतिनिधि के बीच की जो लोग को, को जानकारी नहीं है या चाहे जान नहीं, उनको हम बताएंगे, उनको योजना दिलाएंगे।
जी।
और आपको एक बात और बताएंगे, पूर्व में हमारी सरकार एक कार्यक्रम चलाई थी, सरकार आपके द्वार।
जी। जी।
हर जिला, हर गांव, हर ग्राम, हर पंचायत एक कैंप लगा के लोगों को योजनाओं का लाभ दे रहे थे, चाहे वो विधवा पेंशन हो, चाहे अबुआ आवास हो, चाहे जितने तरह की योजनाएं जो चल रही है, हर गांव पंचायत में जाके सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को लगा के हम लोगों तक पहुंचाया है। ये हमारा कार्य करने का पूर्व में इतिहास रहा है झारखंड में।
धन्यवाद सर। तो आप सुन रहे हैं, युवा कार्यकर्ता है, जोश में है, चुनाव नज़दीक है, लेकिन आप जो है होश में हैं। अगर योजना पहुंच रही है आपके द्वार पर तो फ़ायदा लेने से पीछे नहीं हटना है। लेकिन हाँ, समझते हुए, क्योंकि जानकारी के अभाव में भी कई लोग जो हैं योजनाओं का फ़ायदा नहीं ले पाते हैं, तो पहले जानकारी जुटा लेनी है, उसके बाद योजना का फ़ायदा ज़रूर लेना है। और कोशिश करनी है कि live Indian guard अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अगर कर लिया है तो अच्छी बात है, नोटिफिकेशन को ज़रूर स्विच कर लीजिएगा ताकि सारी खबरें फटाफट पहुँचे। वैसे अन्य खबरों के लिए जुड़ सकते हैं live Indian guard के साथ।